online mutual fund में अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हैं, क्या इसका प्रोसीजर है, क्या इसमें फ़ीस लगती है, अगर कोई लगती है तो क्या-क्या सारी चीज़ें हैं, ये आज इस वीडियो में हम समझेंगे। ये बेसिक उन लोगों के लिए वीडियो है जिन्होंने ऑनलाइन कभी भी किसी Mutual Fund me Invest नहीं किया है। तो सबसे पहले मैं आपको समझा देता हूँ कि दो तरह के प्रोसेस होते हैं। एक होता है कि आप एएमसी के पास जाके डायरेक्ट इन्वेस्ट करें और एक होता है कि आप अपने डीपी अकाउंट यानी कि जो डिपॉजिटरी अकाउंट होता है, डीमैट अकाउंट जिसे हम शॉर्ट में बोलते हैं, वो आप ऑनलाइन ही ओपन कर लें और फिर आप उसमें जो है इन्वेस्ट करें। तो ये सेकंड वाला जो प्रोसीजर है ये कम्प्लीटली ऑनलाइन है। इसमें मैं आज आपको बिल्कुल पूरा प्रोसेस और एक इन्वेस्टमेंट करके भी मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहली स्टेप जो है वो है कि आपको अपना अकाउंट ओपन करना है। तो मैं आपके सामने सबसे पहले कुछ ऐप्स के नाम रख देता हूँ, उनमें से आप कोई भी ऐप डाउनलोड करके और उसमें अकाउंट ओपन करेंगे। उनमें से कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपको यूज़ करना है, लिंक मैं सबके नीचे दे दूंगा। पहला है ज़ीरोधा का कॉइन ऐप, दूसरा है धन ऐप, तीसरा है पेटीएम का पेटीएम मनी ऐप और चौथा है ग्रो। इन चार में से ज़ीरोधा कॉइन, धन, पेटीएम मनी, ग्रो, इन चारों में से आप कोई भी डाउनलोड कर लीजिए जो भी आपको ठीक लगता है। मैं अपने इन्वेस्टमेंट के लिए ज़ीरोधा कॉइन यूज़ करता हूं और वही मैं आपको यहाँ दिखाने वाला हूं। तो आइए अपनी स्क्रीन पर जाते हैं। तो सबसे पहले जो है ये मैं अपनी कॉइन ऐप यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं शुरू कर लेता हूँ। यहाँ पे मैंने अपना लॉगिन जो है वो बायोमेट्रिक से सेट किया हुआ है। जब पहली बार आप अकाउंट ओपन करेंगे तो ज़ीरोधा में आपका अकाउंट ओपन होगा और वही अकाउंट जो है वो ज़ीरोधा कॉइन के साथ लिंक होता है। तो एक कॉइन नाम की C O I N coin नाम की ऐप है जो आपको डाउनलोड कर लेनी है और उसमें आपको लॉगिन करना है आपके जो ज़ीरोधा के जो क्रेडेंशियल्स हैं उससे। तो मैं यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ मेरे इसमें और ये आप देख सकते हैं कि इस तरह की ऐप आपके सामने खुल जाएगी। तो ये अभी मेरा इन्वेस्टमेंट जो है वो दिखा रहा है, उसमें कितना प्रॉफिट एंड लॉस है वो यहाँ पे दिखा रहा है। जब आपके केस में जब आप बिल्कुल नया नया अकाउंट खोलेंगे तो ये आपको जो है वो ज़ीरो दिखाई देगा, लेकिन यहाँ पे मैं बता देता हूँ ये आपने जो अमाउंट इन्वेस्ट किया हुआ है उसकी करंट वैल्यू क्या है ये आपको दिख जाता है। ठीक है, ये जो सेक्शन है यहाँ पे आप इन्वेस्टमेंट अपने म्यूचुअल फंड्स जो हैं वो सर्च करते हैं कि कौन सा Mutual Fund आपको इन्वेस्ट करना है। इक्विटी में डालना है, डेट में डालना है, हाइब्रिड डालना है। अगर इक्विटी में डालना है तो large cap, mid cap, small cap, multi cap, flexi cap, इनके बहुत सारे वीडियो हैं, मैं पूरी प्लेलिस्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो अगर आप भी Mutual Fund me Investment सीखना चाहते हैं तो वो प्लेलिस्ट आप देख सकते हैं। उनमें से कोई भी Mutual Fund अगर आपको पसंद आता है तो आप उसको यहाँ पे ये हार्ट दबा के और अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं। अगर इस समय कोई एनएफओ चल रहा हो, जैसे स्टॉक्स का आईपीओ होता है, वैसे ही जो Mutual Fund होते हैं वो अपना एनएफओ लेके आते हैं, जो कि न्यू फंड ऑफरिंग होती है, जिसमें दस रुपये से इनका प्राइसिंग शुरू होता है। तो वो अगर कोई ओपन होता है तो वो यहाँ पे जाता है। और अगर आप ई एल एस एस में इन्वेस्ट करना चाहते हैं टैक्स सेविंग के हिसाब से, तो इस वाले सेक्शन में आपके लिए ई एल एस एस वाले भी आपको जो है मिल जाएंगे। और यदि आप मान लीजिए निफ्टी फिफ्टी या बैंक निफ्टी इस तरह के जो इंडेक्सेस हैं उनमें अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो सबसे नीचे आपको ये लो कॉस्ट इंडेक्स फंड आपको मिल जाएंगे। तो अभी एक एक करके हम चेक कर लेते हैं, ठीक है। इसके आगे हम हम देखें तो और भी बहुत सारी जो है वो चीज़ें आपको अलग अलग तरह के जो है वो आपको ऑप्शंस यहाँ पे मिलेंगे, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो हम वापस ऊपर आते हैं। तो हम ऊपर आके सबसे पहले हम एक्सप्लोर वाले ये जो सर्च वाला जो सेक्शन है इस पर हम क्लिक करते हैं। तो देखिए सबसे पहला जो आपको चीज़ जो समझना है कि आपको इन्वेस्टमेंट किस तरह के Mutual Fund में करना है। पहला है इक्विटी। इक्विटी यानी आपका पैसा जो है वो शेयर मार्केट में लगाया जाएगा, कम से कम पैंसठ परसेंट जो है वो शेयर मार्केट में लगाया जाएगा। तो इसमें क्या है कि ज़्यादा पोर्शन इक्विटी यानी शेयर मार्केट में लगता है और कम पोर्शन जो है वो डेट यानी कि जो कॉरपोरेट बॉन्ड्स या आरबीआई के बॉन्ड्स, इनमें थोड़ा पैसा कुछ उसमें लगता है और बहुत कम अमाउंट कैश रखा जाता है। डेट जो है उसमें ज़्यादातर जो पैसा है वो कॉरपोरेट बॉन्ड्स वगैरह या गवर्नमेंट बॉन्ड्स उनमें लगाया जाता है। तो डेट वाले जो हैं वो थोड़े सेफर इंस्ट्रूमेंट होते हैं एज़ कंपेयर टू इक्विटी, लेकिन इक्विटी से ये रिटर्न भी कम करते हैं। हाइब्रिड जो है वो ऊपर वाले दोनों का मिक्स है और ये सॉल्यूशन ओरिएंटेड अलग अलग सॉल्यूशंस के लिए आपके पास अलग अलग सॉल्यूशन। तो जैसे हम एग्जांपल के लिए अब हम इक्विटी पे क्लिक करते हैं। अब इक्विटी में आप देखेंगे तो बहुत सारे आपके ऑप्शंस हैं। हुँ? तो सबसे पहले जो है वो आप आ, मतलब कितनी बड़ी कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हैं उसके हिसाब से आपको मिल जाते हैं लार्ज कैप, मिड कैप, फिर large and mid cap combine करके, और ऐसे ही ये स्मॉल कैप। तो ये मतलब कितनी बड़ी कंपनी है, तो लार्ज कैप तो बड़ी बड़ी कंपनियों में लगाएंगे, मिड कैप उनसे जो मिड साइज जो कंपनी है उसमें लगाएंगे, स्मॉल कैप छोटी कंपनी में लगाएंगे। जितनी छोटी कंपनी में पैसा लगेगा उतना पैसा रिस्की होता है, लेकिन अगर रिवॉर्ड मिलेगा यानी रिटर्न्स भी उनमें ज़्यादा होते हैं, तो आप उनके हिसाब से आप लगा सकते हैं। इसके अलावा जो है एक होता है मल्टी कैप और एक होता है फ्लेक्सी कैप। मल्टी कैप यानी कि जो भी आपका फंड मैनेजर है वो डिसाइड करता है, वो लार्ज कैप में भी लगा सकता है, मिड कैप में भी लगा सकता है, स्मॉल कैप में भी लगा सकता है, और सबका मिक्स करके जो है तो इसलिए इसको मल्टी कैप बोलते हैं। Same is flexi cap. Flexi cap में भी एक समय ऐसा हो सकता है कि ज़्यादा पैसा मिड कैप में लगा हो, एक समय ऐसा हो सकता है कि ज़्यादा पैसा लार्ज कैप में लगा हो, तो ये फ्लेक्सिबल है कि किस कैप में लगाना है इस तरह से, ठीक है। इसके अलावा एक ये ई एल एस एस है। ई एल एस एस का फुल फॉर्म होता है इक्विटी लिंक्ड सेविंग स्कीम।
ये एक स्पेसिफिक टाइप के म्यूचुअल फंड्स होते हैं जिनमें तीन साल का लॉक इन होता है। ये उन लोगों के लिए यूजफुल होते हैं जिनको इनकम टैक्स में एटीसी सेक्शन के अंडर आपको डेढ़ लाख तक का टैक्स डिडक्शन जो है वो अलाउ होता है, तो वो जो है ई एल एस एस में इन्वेस्ट करना प्रेफर करते हैं। इसके बाद आप देखें तो इंडेक्स जो है, जैसे कि मैंने बताया हमारे भारतीय इंडेक्स हैं, निफ्टी फिफ्टी है, फिर हमारा बैंक निफ्टी है, निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी है, निफ्टी टू फिफ्टी है, इस तरह से बहुत सारे इंडेक्सेस हैं। तो उन इंडेक्सेस में जो है अगर आपको पैसा लगाना है तो वो यहाँ इंडेक्स फंड्स हैं, उनके द्वारा आप लगा सकते हैं। तो ये मोटा मोटा जो है स्पेसिफिक टाइप के फंड होगा। अगर आपको डिविडेंड में इंटरेस्टेड है अगर तो आप ये जो है डिविडेंड यील्ड वाले जो जो Mutual Fund है आप उनमें पैसा लगा सकते हैं। इसी तरह से आप यहाँ पे डेट में क्लिक करेंगे तो आपको डेट के बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे। आप हाइब्रिड में क्लिक करेंगे तो हाइब्रिड के ऑप्शन मिलेंगे। सॉल्यूशन ओरिएंटेड अगर आप करेंगे तो लॉन्ग टर्म लॉक इन वाले जो रिटायरमेंट और चिल्ड्रन के हिसाब से बने हुए प्लान है वो आएंगे, और अदर्स में कुछ और अलग तरह के। तो मान लीजिए कि मुझे जो है निफ्टी में ऐसे किसी भी फंड में इन्वेस्ट करना है, मान लो मैं निफ्टी में लार्ज कैप में मैं क्लिक करता हूँ, तो अब ये इक्विटी लार्ज कैप में आपके पास 69 फंड्स हो गए हैं। तो आप इनमें से कोई भी फंड जो है वो आप किसी भी फंड पे क्लिक करके यहाँ उसके सारे डिटेल्स आप देख सकते हैं। सबसे इम्पोर्टेंट जो है वो आप चार्ट पे नज़र रखिए स्पेसिफिक टाइम पीरियड के हिसाब से, जैसे तीन महीना, छः महीना, एक साल, दो साल, तीन साल, मैक्सिमम कितना रिटर्न दिया है, किस तरह का चार्ट रहा है। तो ये पेज एक बार हम देख लेते हैं। ये ICICI Prudential blue chip fund, ये फंड का पूरा नाम है। डायरेक्ट जो लिखा है ये दोस्तों एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये ध्यान रखना। जब भी आप कोई इन्वेस्टमेंट आपके एडवाइज़र के थ्रू करते हैं या किसी बैंक के थ्रू करते हैं, आप बैंक में जाते हैं और वो आपको बोलते हैं Mutual Fund me Invest कर दो, तो वो आपका इन्वेस्टमेंट डायरेक्ट में नहीं होता है, ये आप ध्यान रखें। इसका मतलब है कि हर साल, हर महीना, हर दिन आपकी अर्निंग्स में से कुछ पोर्शन आपकी अर्निंग का जो है वो आपके एडवाइज़र को जा रहा है। यानी हर साल हो सकता है आपकी टोटल अर्निंग का हर साल 0.2 परसेंट या 0.3 परसेंट या अप टू 0.5 परसेंट जो है वो आपके एडवाइज़र को कमीशन जाता है। जैसा कि मैंने बताया, अगर आप कहीं बैंक में गए और बैंक वाले ने आपको कोई Mutual Fund बेचा तो वो नॉर्मली वो डायरेक्ट प्लान से नहीं आता है, वो आ, जो है वो कमीशन वाले प्लान से आता है, तो उसमें उनको ज़िंदगी भर कमीशन मिलता है, ये ध्यान रखें। तो आप कभी भी अगर इन्वेस्ट करना चाहें तो मैं आपको बोलता हूँ हमेशा ये ज़रूर देख लें कि आप जिस फंड में इन्वेस्ट कर रहे हैं वहाँ डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हो, क्योंकि उसमें क्या होगा, आपके हर साल जो है वो आपका 0.25 परसेंट से 0.5 परसेंट आपकी जो है एक्स्ट्रा अर्निंग होगी और ओवर अ लॉन्ग पीरियड ये बहुत ज़्यादा एडअप हो जाता है। सेकंड है ग्रोथ। अब ये एक और ऑप्शन है, देखिए ध्यान रखिए, एक बोलते हैं हम ग्रोथ और दूसरा बोलते हैं आईडीसीडब्ल्यू या फिर आप इसको बोल सकते हैं डिविडेंड। अगर आप 30 परसेंट स्लैब में पड़ते हैं और आप जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उसके अगेंस्ट आपको इमीडिएटली कुछ रिटर्न नहीं चाहिए, तो ग्रोथ वाला जो ऑप्शन है वो आपके लिए सबसे अच्छा होता है, क्योंकि वो आपको बहुत बढ़िया कंपाउंडिंग देता है और आपको इमीडिएटली कोई टैक्स पेमेंट नहीं करना होता है। जब वो आप उसको क्लोज करेंगे उस समय भी जो टैक्स पेमेंट आपको करना होता है उसमें भी एक लाख रुपए का आपको हर साल का बेनिफिट मिलता है और फिर जो अमाउंट आपका प्रॉफिट बनता है उस पर भी सिर्फ दस परसेंट टैक्स होता है। जबकि आईडीसीडब्ल्यू या जो डिविडेंड वाला जो ऑप्शन है उसमें आपको कंटिन्यूस जो है वो, वो क्वार्टरली, हाफ ईयरली या ईयरली डिविडेंड दिए जाते हैं, चाहे वो प्रॉफिट में हो चाहे लॉस में हो, इरिस्पेक्टिव ऑफ that फिर भी आपको डिविडेंड दिए जाते हैं और उस डिविडेंड पे आपको टैक्स पे करना होता है। तो अगर आप जीरो टैक्स स्लैब में हैं तो आप ये आईडीसीडब्ल्यू में जा सकते हैं, लेकिन फिर भी आप ध्यान रखें आईडीसीडब्ल्यू में आपके जो जो अर्निंग है वो कंपाउंड नहीं हो रही है, जो आपको प्रॉफिट हो रहा है वो आप इमीडिएटली निकाल ले रहे हैं। तो अगर आप हायर टैक्स स्लैब में हैं तो, तो ये आईडीसीडब्ल्यू बहुत ही घाटे का सौदा है, क्योंकि आपको तीस परसेंट प्लस वो प्लस प्लस करके टैक्स आपको इस पर देना पड़ेगा। तो ग्रोथ ऑप्शन जो है वो नॉर्मली रिकमेंडेड ऑप्शन है आपकी अच्छी कंपाउंडिंग के लिए। और ये आपको बता रहा है कि इक्विटी में ये लार्ज कैप वाला फंड है, ये इसका एनएवी प्राइस है। एनएवी समझिए क्या होता है। एनएवी वो होता है कि जिस प्राइस पे आप आज अगर ये पैसा लगाएं, एक हर दिन का एक कट ऑफ टाइम होता है नॉर्मली ज़्यादातर इक्विटी शेयर का शाम को तीन बजे, यानी आपने तीन बजे से पहले पहले अगर ये मार्केट में पैसा लगा दिया इस फंड में, तो जो आज की जो एनएवी है या आज का जो प्राइस है उस भाव पे आपको मिलेगा। तो वो आपको कितने जो है वो क्वांटिटी मिलेगी। मान लीजिए आपने एक हज़ार रुपये लगाया तो एक हज़ार रुपये डिवाइडेड बाय ये नंबर जो कि एक सौ छः पॉइंट नौ है, तो उसके हिसाब से आपको जो है जितनी क्वांटिटी बनी वो आपको मिलेगी। ठीक है, ये आपको सिर्फ रिटर्न बता रहा है कि पिछले तीन सालों में इसने जो है कितना कैगर दिया है। सी ए जी आर यानी कि हर साल में अगर आप एवरेज बनाएं तो वो हर साल का कितना परसेंट आपको रिटर्न मिला है, ये आपको जो है यहाँ पे दिखाई देता है। मिनिमम इसमें पैसा लगाने के लिए आपको कितना पैसा लगाना है, कम से कम सौ रुपये लगाना है। और इसका एग्जिट लोड और एक्सपेंस रेशियो जो है वो क्या है। एक्सपेंस रेशियो मतलब हर साल में आ, आपके आ, टोटल जो आपको प्रॉफिट है उसमें से कितना पैसा जो है वो कट जाता है, वो टोटल अमाउंट का पॉइंट नाइन परसेंट आपका जो है वो हर साल एक्सपेंस में चला जाता है। और ये एग्जिट लोड जो है इसमें ये आइकन वाले क्लिक पे आप यहाँ पे क्लिक करके देखेंगे तब आपको पता लगेगा कि ये इफेक्टिवली ये बोलता है कि इक्विटी फंड ज़्यादातर में ये होता है। तो यहाँ आप क्लिक करके देख लें कि क्या है। कईयों में हो सकता है एग्जिट लोड ज़ीरो हो, किसी में पॉइंट फाइव हो। नॉर्मली इक्विटी शेयर्स में एक साल का आपका लॉक इन होता है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका एग्जिट लोड मतलब जब आप एग्जिट करेंगे तो ये बोल रहा है कि अगर एक साल तक आपने एग्जिट किया, मतलब एक साल के अंदर अंदर एग्जिट किया, तो जो आपने पैसा डाला है उसका एक परसेंट वो काट लेंगे और उसके ऊपर बाकी जो प्रॉफिट वगैरह है वो आपको पास ऑन कर देंगे। लेकिन एक साल के बाद आप कभी भी निकालेंगे तो एग्जिट लोड आपको नहीं लगेगा, यानी आपके अमाउंट में जो आपको एनएवी उस दिन का दिख रहा है वो मल्टीप्लाइड बाय आपकी जितनी क्वांटिटी है, आपका जितनी यूनिट्स आपके पास है, वो आपको पूरा का पूरा आपको मिल जाएगा। तो एग्जिट लोड यानी एक साल के अंदर अंदर अगर आप निकालेंगे तो आपको एक परसेंट एक्स्ट्रा जो है वो आपके अकाउंट से काट लिया जाएगा। ठीक है, तो ये एग्जिट लोड आप यहाँ पे जो है वो देख सकते हैं। ऐसे आप चाहें तो एक्सपेंस रेशियो के ये आई बटन है, आप इस पर भी क्लिक करके जो है ये समझ सकते हैं कि ये एक्सपेंस रेशियो क्या होता है, कैसे चार्ज करता है। आप चाहें तो ये स्क्रीन को यहाँ पे रोक के इसको आप जो है पढ़ भी सकते हैं। ठीक है, अब ये चार्ट जो है वो आप देख सकते हैं, अब तीन महीने में कैसा परफॉर्म कर रहा है, छः महीने में कैसा कर रहा है, एक साल में कैसा कर रहा है, दो साल में कैसा कर रहा है, तीन साल में कैसा कर रहा है और मैक्स कैसा कर रहा है। और ये जो कैगर है इसको भी आप यहाँ से ड्रॉप डाउन से जो है चेंज करके आप देख सकते हैं कि पिछले एक साल में इसने कैसा परफॉर्म किया है। तो पिछले एक साल में उसने चालीस परसेंट जो है रिटर्न दिए हैं। हम दो साल का देखें तो दो साल में छब्बीस परसेंट। अब ये छब्बीस परसेंट जो है वो कैगर है, यानी कि पहले साल छब्बीस परसेंट, दूसरे साल फिर छब्बीस परसेंट, ऐसे। इसी तरह से अब जैसे चार साल पे जाएं तो चार साल का रिटर्न आप देखेंगे कि लगभग इकतीस परसेंट, यानी अगर आप ये माने कि चार साल इक्वल इक्वल परसेंटेज अगर मिला है तो हर साल लगभग आपका पैसा इकतीस परसेंट के हिसाब से कैगर हुआ, यानी कि इकतीस परसेंट के हिसाब से वो ऊपर बढ़ा है। ये सब देखने के बाद अब आप ये देख सकते हैं कि इसमें रिस्क कितनी है, ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, और इसका ए यू एम कितना है। ए यू एम मतलब एसेट अंडर मैनेजमेंट, यानी Mutual Fund कितना बड़ा है। तो अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लगभग ये पचपन हज़ार करोड़ का इसका जो है वो मतलब पचपन हज़ार करोड़ इन्होंने मार्केट से पैसा उठा रखा है जो शेयर मार्केट में लगा हुआ है। और जो इक्विटी शेयर हैं वो हमेशा रिस्क इन्वॉल्व उसमें हमेशा वेरी हाई रहेगी, क्योंकि ये सारा जो पैसा है कम से कम पैंसठ परसेंट जो है ये पैसा इक्विटी मार्केट में यानी शेयर मार्केट में लगाया जाता है, इसलिए इसको हमेशा हाई रिस्क में रखा जाता है। अगर इसी की बजाय अगर आप मान लीजिए यहाँ पीछे जाके और किसी डेट फंड में अगर आप जाएंगे, मान लीजिए ये डेट फंड में गए आप किसी में, मान लीजिए हम यहाँ पे जो है वो कॉर्पोरेट बॉन्ड वाला कोई फंड ले लेते हैं, और इसमें अगर आप जाके यहाँ पे देखेंगे तो आप देखेंगे कि आपका रिस्क जो है वो मॉडरेट होगा। और डेट में भी कुछ ऐसे फंड होते हैं जो थोड़े और कम रिस्क होते हैं, जैसे अगर हम जाएंगे तो लिक्विड फंड अगर हम यहाँ पे ढूंढें नीचे तो ये आपको जो लिक्विड फंड दिख रहा है, पर ये ध्यान रखें कि जितना जो है वो, अब जैसे ये लिक्विड फंड है, अगर इसमें आप यहाँ नीचे जाएंगे तो इसमें भी जो है रिस्क मॉडरेट ही दिखा रहा है, लेकिन इसमें एक्चुअली रिस्क जो है वो काफ़ी कम होती है। तो ये एक और चीज़ है जो आपको जो है समझनी है। तो अभी मैं वहीं फिर से I C I C I Prudential blue chip पे ही चला जाता हूँ जो मैं एक्सप्लेन कर रहा था। ये बताते हैं कि आपका फंड मैनेजर कौन है। फंड मैनेजर कौन होता है? फंड मैनेजर वो इंसान होता है जो जिसके जिसको एक्चुअली आप पैसा देते हैं और वो इंसान अपनी टीम के साथ बैठ के डिसीजन लेता है पूरी रिसर्च करके कि मुझे किस शेयर में पैसा डालना है, किस शेयर से पैसा निकालना है। वो डिपेंडिंग ऑन कौन सा शेयर कैसा कर रहा है, किसके किस तरह के रिजल्ट्स आ सकते हैं। तो फंड का जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ज़्यादा इस पर्सन पे डिपेंड करता है जो आपका फंड मैनेजर होता है। ठीक है, फिर इसके बाद आप देख सकते हैं कि किन किन सेक्टर्स में जो है वो कितना कितना पैसा लगा है। आप ये व्यू ऑल करके और भी इसको जो है वो एक्सपेंड करके आप देख सकते हैं कि जैसे सबसे ज़्यादा पैसा इसमें फाइनेंशियल सेक्टर में लगा है, एनर्जी में ग्यारह परसेंट लगा है, फिर आप IT में देखें तो IT में लगभग साढ़े सात आठ परसेंट पैसा लगा है। तो आप एक ही शेयर से सारी इंडस्ट्री के जो जो टॉप जो लार्ज कंपनीज हैं उनमें आप एक तरह से इन्वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सारा आप देखने के बाद आप बाकी सारी चीज़ें, अब ये है कि आपका जो है वो किस कंपनी में कितनी होल्डिंग है, कौन सी बड़ी कंपनीज हैं जिनमें जो है कितनी कितनी होल्डिंग है, तो ये सारी कंपनी के नाम हैं, आप देख सकते हैं ये सारी कंपनी के नाम पूरा आप देख सकते हैं किस कंपनी में जो है कितना परसेंट का, मतलब इनके पास जितना पैसा उसमें से कितना परसेंट पैसा किस कंपनी में डायरेक्टली या इनडायरेक्टली लगा है वो आपके पास है। और ये इनका स्कीम डॉक्यूमेंट है, अगर आप कभी पढ़ना चाहें तो यहाँ पे क्लिक करके आप इसे पढ़ सकते हैं। अब ये सब होने के बाद आपने फाइनलाइज कर लिया कि हाँ मुझे इसी में ही इन्वेस्ट करना है, तो फिर यहाँ पे आप ये बाय पे क्लिक करके और आप इस पर इन्वेस्ट कर सकते हैं। फिर मैं एक बार फिर से ऊपर आता हूँ। अब यहाँ पे देखिए आपको ये ये फंड पसंद आ गया, हुँ? पर आप अभी नहीं इन्वेस्ट करना चाहते, बाद में इन्वेस्ट करना चाहते हो, तो आप इसको अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हो। तो मैं ये ऐड टू वॉच लिस्ट कर दिया। अब आप देखेंगे ये वॉचिंग बोल रहा है, तो ये मतलब कि मेरी वॉच लिस्ट में ऐड हो गया है। अब मैं यहाँ से जो है जो है कभी भी मैं अपने होम स्क्रीन पे जाऊँ और यहाँ पे टॉप में देखिए एक्सप्लोर वाले में आपको वॉच लिस्ट दिखता है, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो मैं जैसे ये मेरी वॉच लिस्ट में मैं इन दो में मेरा एक छोटा सा एसआईपी चलता है और ये मैंने अभी ऐड किया है, ये मैंने पहले ऐड किया था। तो मान लीजिए मुझे इनमें से मुझे, मुझे कभी भी किसी में इन्वेस्ट करना है, तो आज मैं आपको इन्वेस्ट करके दिखाता हूँ। मैं इन्वेस्ट कर रहा हूँ अभी हेलियोस फ्लेक्सी कैप में, इसमें मेरा थोड़ा इन्वेस्टमेंट है भी ऑलरेडी, तो इसमें मैं अभी पैसा डालता हूँ, ठीक है। मैंने सारी चीज़ें जो है रिसर्च कर ली, ये बहुत पुराना फंड नहीं है, इसके पास आप देखेंगे तो सिर्फ छः सात महीने का ही एक्चुअली इसका ओवरऑल रिटर्न है। आप इसमें वन ईयर भी करेंगे तो भी आपको यहाँ पे ज़ीरो ही दिखाई देगा कि और यहाँ पे आप देखिए सिर्फ छः महीने इसको हुए हैं, लेकिन ये अच्छा कर रहा है। और इसका एक्सपेंस रेशो भी आप देखेंगे तो थोड़ा सा कम है। एग्जिट लोड हमको पता है कि एक साल के अंदर एग्जिट करेंगे तो वन परसेंट आएगा, वो स्टैंडर्ड चीज़ है। ये भी हमको पता है कि रिस्क वेरी हाई है। और हमारे फंड मैनेजर जो हैं इसमें मिस्टर आलोक बहल, ये काफ़ी जो है मेरे हिसाब से मतलब मुझे लगता है कि, कि ये, ये काफ़ी अच्छा वो कर रहे हैं और सारे सेक्टर्स वगैरह सारी कंपनी को हम स्टडी करके और फिर मैं ये बाय वाले बटन पे मैं क्लिक कर देता हूँ। तो ये मैंने बाय पे क्लिक किया। अब आपके सामने जो है तीन ऑप्शन आते हैं ख़रीदने के। एक, आप अपने यूपीआई ऐप से ख़रीद सकते हैं, या आप अपनी नेट बैंकिंग से पेमेंट कर सकते हैं, या एनईएफटी या आरटीजीएस भी आप कर सकते हैं। नॉर्मली मैं आपको यूपीआई ऐप के थ्रू ही इसका पेमेंट दिखाना चाहता था, लेकिन अभी ऊपर मेरे पास कैमरा नहीं है और यूपीआई ऐप में जैसे हम यूपीआई ऐप में जाते हैं वो हमको स्क्रीन रिकॉर्डिंग नहीं करने देता है, इसलिए अभी मैं आपको नेट बैंकिंग से दिखाता हूँ कि नेट बैंकिंग से आप कैसे पेमेंट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे नेट बैंकिंग वाले ऑप्शन में गया और मान लीजिए मैं इन्वेस्टमेंट करना चाहता हूँ यहाँ पे Let's say दस हज़ार, मैंने यहाँ पे अमाउंट डाल दिया है। मिनिमम जो है वो एक हज़ार का इन्वेस्टमेंट बोल रहा है, उससे ऊपर आप कितना भी जो है एक एक रुपये के अमाउंट में आप डाल सकते हैं। यहाँ मैंने चेक कर लिया है कि ग्रोथ प्लान ही है और डायरेक्ट ही मैं ले रहा हूँ। ये करने के बाद मैं यहाँ बाय पे यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ और ये फिर से मुझे कंफर्म कर रहा है कि प्लीज़ कंफर्म कर लीजिए कि आप दस हज़ार रुपये लगाना चाहते हैं Helios flex Helios flexi cap fund में। तो ये मैंने चेक कर लिया है। ये ऑर्डर एक बार प्लेस हो गया तो ये बोल रहा है कि आप ध्यान से देख लें, ऑर्डर एक बार प्लेस होने के बाद ये कैंसिल नहीं हो सकता है। तो मैंने चेक कर लिया और मैं इन्वेस्ट पे क्लिक कर रहा हूँ। तो अब ये बोल रहा है पेमेंट पेंडिंग, तो अभी मैं ये पे नाउ पे क्लिक करके मैं इसका पेमेंट करूँगा। तो ये मैंने पे नाउ पे क्लिक किया और ये मेरे को लेके गया है ज़ीरोधा के इसमें। यहाँ पे अमाउंट जो है वो एक लाख दिखा रहा है, यहाँ पे मेरा बैंक अकाउंट दिखा रहा है। आप चाहें तो यूपीआई से पेमेंट कर सकते हैं। मैं यूपीआई से इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि वो स्क्रीन रिकॉर्ड नहीं करने देता है, तो इसलिए मैं यहाँ से नेट बैंकिंग पे जाता हूँ पेमेंट करने के लिए। और ये देखिए मेरे को मेरे आईसीआईसीआई बैंक के इस पर लेके गया है। तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो मैं यूज़र आईडी और पासवर्ड मेरा मैं डाल देता हूँ। इसके लिए मुझे थोड़ा सा वीडियो को पॉज करना पड़ेगा, तो यहाँ मैं वीडियो पॉज कर रहा हूँ। तो ये हम लोगों ने लॉगिन कर लिया है। यहाँ पे मैं दस हज़ार जो है वो मैं यहाँ से पे कर रहा हूँ और इसके लिए मुझ-, मुझे जो है ओटीपी भेजा गया होगा। तो मेरा ओटीपी आ गया है, यहाँ मैं डाल देता हूँ seven three five six one zero. तो ये ओटीपी डालने के बाद मैं यहाँ पे जो है सबमिट कर देता हूँ और सबमिट करने के बाद आप देख सकते हैं कि पेमेंट सक्सेसफुल हो गया है। और हमको कुछ नहीं करना है, थोड़ा सा वेट करना है, ये ऑटोमेटिक जो है वो स्क्रीन पे चला जाएगा। ओके, तो यहाँ आप देख सकते हैं कि ये ज़ीरोधा सीसीएल को दस हज़ार रुपये का जो है पेमेंट हो गया है और आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको जो है वो क्लोज पे मैंने इसे बंद कर देना है और मैं यहाँ पे अपनी ऐप में आके और यहाँ पे मैं देख पाऊँगा कि मेरा इन्वेस्टमेंट जो है वो अभी, अब इसके आगे क्या होगा। ये पेमेंट आपने कर दिया है, अगर ये पेमेंट आपने क्लोजिंग टाइम से पहले किया है, आ, Mutual Fund के इन्वेस्टमेंट में इक्विटी में नॉर्मली क्लोजिंग टाइम तीन बजे है, तो उससे पहले पहले अगर आपका पैसा जो है वो फंड के पास पहुंच गया है, Mutual Fund के पास, तो आपको आज की एनएवी मिलेगी, ध्यान रखें। तो आ, आप कोशिश करेंगे नॉर्मली दो ढाई बजे से पहले पहले ही आप आ, जो है इन्वेस्ट कर दें। अगर आज तीन बजे से पहले पहले आपका पैसा वहाँ नहीं गया है, आपने तीन बजे के बाद अमाउंट ट्रांसफ़र किया है या online आरटीजीएस वगैरह किया है, जो कि पहले मतलब क्लियरिंग में थोड़ा टाइम लग गया या कुछ भी, तीन बजे के बाद अगर उनको मिला है तो आपको आज की एनएवी नहीं, अगले दिन की एनएवी आपको मिलेगी। तो आपने अभी जो इन्वेस्टमेंट किया वो देखने के लिए आप अपने यहाँ इन्वेस्टमेंट में आपके यहाँ online जो है वो ऑर्डर्स में आप आके यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका ऑर्डर जो है वो प्लेस हुआ है कि नहीं। तो अभी ये ऑर्डर आप देखेंगे कि ये ऑर्डर मैंने प्लेस किया है और ये अभी प्रोसेसिंग में है, यानी कि ये ऑर्डर चला गया है, लेकिन अभी मेरे पास उसके शेयर जो हैं वो नहीं मिले हैं और ये दिखा रहा है कि ये ऑर्डर मैंने कब प्लेस किया है। तो मैंने तीन बज के छियालीस मिनट पे आज प्लेस किया है, यानी कि ये कल एग्जीक्यूट होगा और मुझे कल की एन ए वी यानी टुमारोज़ एन ए वी पे मुझे जो भी कल की एन ए वी होगी उस पर मुझे आ, इसकी यूनिट्स जो हैं वो असाइन होंगी वर्थ टेन थाउजेंड रुपीज़। तो दोस्तों ये है आपके लिए एक छोटा सा सिंपल सा वीडियो कि आप online invest करना चाहते हैं तो पूरी अंडरस्टैंडिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप खुद पैसा लगाना चाहते हैं तो समझ के कि, कि कौन सी स्कीम मेरे लिए ठीक है, या दूसरा ऑप्शन है कि आप किसी आपके नॉन फाइनेंशियल एडवाइज़र से आप इस बारे में मदद ले सकते हैं और चाहें तो उनके थ्रू भी आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। फाइनेंशियल एडवाइज़र से आप आ, कुछ मदद लें तो उनको आप पेमेंट करके Direct प्लान में आप इन्वेस्ट करवा सकते हैं। तो दैट इज़ इट दोस्तों, आज के वीडियो के लिए इतना ही। Thank you very much, have a good day, bye bye.